मसीह के कुदूस और बरहक नाम में आप सबको सलाम कबूल हो। प्रोग्राम हतमी सच्चाई में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं معجزات-e-Masih पर। معجزات-e-Masih का टॉपिक भी हमने चूज़ किया है इसी किताब में से, जिसका नाम है किताबुल इस्तफ़सार। इसे मुरत्तब किया है जनाब ज़फ़र इकबाल साहब ने और इसमें उन्होंने शामिल किए हैं बहुत से सवालात और बहुत से ऐसे पोस्ट, और उन्होंने इस बात का इजहार भी किया कि इन तमाम सवालात पर, इन तमाम कमेंट्स पर, इन पोस्ट पर कोई भी मसीही तहरीरी तौर पर जवाब दे। हमने मौजू जाना कि अपने प्रोग्राम्स में इस किताब का अहाता करें और इसके बहुत से टॉपिक्स पर बात करें। हम अपने गुज़िश्ता तमाम प्रोग्राम्स में इसी प्रोग्राम से सारे उन्वानात पर बात कर चुके हैं। आज हम बात करेंगे प्रोफेसर जनाब शफ़ीक कंवल साहब के साथ मिलकर معجزات-e-Masih पर। सर खुश आमदीद कहते हैं आपको आज के इस प्रोग्राम में।
Thank you.
जनाब ज़फ़र इकबाल साहब कहते हैं, क्या जनाब मसीह के मोजज़ात हकीकी हैं और वो वैसे ही सूरत में दिखाए गए हैं जैसा कि मज़कूर है?
एग्जैक्टली हमारा तो ईमान है कि ये हकीकी है, लेकिन चूँकि सवाल किया गया है तो दलील से जवाब देना चाहिए।
हम्म, बिल्कुल।
आप ये देखें कि जो यहूदी मुआशरा था वो मरकूज़ था, ख़ास एक्टिविटीज़ उनकी जो थी वो मरकूज़ थी हैकल के गिर्द, फ़कीहों और फरीसियों और काहिनों के गिर्द।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके अलावा तो वो किसी को पूछते नहीं थे।
हम्म।
लेकिन जब मसीह आया तो अजीब बात हुई कि वो जो लोगों की कंसंट्रेशन थी, उनकी जो तवज्जो थी वो बट गई।
हम्म।
उनको छोड़कर जो उनकी तवज्जो का मरकज़ थे, पाँच पाँच और सात सात हज़ार का मजमा मसीह के पीछे लग गया।
हम्म। हम्म।
तो उसमें जो सबसे पहली चीज़ थी वो तो नो डाउट मोजज़ात ही थे।
ठीक।
हाँ, अलबत्ता मोजज़ात के बाद फिर मसीह यसू की ज़ात और उनकी तालीमात लोगों का फोकस बन गई।
हम्म। तालीमात, बिल्कुल। हम्म।
लेकिन शुरू में मोजज़ात ने भी काम किया।
हाँ।
ठीक है, तो फिर दूसरी बात कि मोजज़ात सिर्फ मोजज़ात बराए मोजज़ात नहीं थे, वरना तो वो मदारीगर भी बड़े बड़े करतब दिखा देते हैं तो ठीक है, लेकिन वो करतब जैसे ख़त्म होता तो उनकी अम्यूज़मेंट ख़त्म।
बिल्कुल। ख़त्म हो जाता, सही।
ये ऐसा नहीं है। आप ये देखें कि मसीह के मोजज़ात के अंदर भी कोई काम भी होता था।
हम्म।
वो स्टेज सेट करते थे और स्टेज सेट करने के बाद वो मैसेज डिलीवर करते थे।
सही।
अब आप देखें कि जब तूफ़ान आया तो मसीह कश्ती में थे और शागिर्दों की जो ऑब्जर्वेशन थी कि तूफ़ान आ गया और उस्ताद सोए हुए।
हम्म। सो रहे हैं, हम मरे जाते हैं।
हाँ, वो सोए नहीं हुए थे, उन्होंने स्टेज सेट किया था।
हम्म। हम्म।
तो वो आपने शेर सुना होगा कि उस वक्त मुझे चौंका देना जब रंग पे महफिल आ जाए।
हम्म।
तो जब रंग पे महफिल आई तो उन्होंने खुद ही उस्ताद जी उठे अब आप काम शुरू करें।
सही।
तो फिर आपको पता कि अवाम का, शागिर्दों का रद्द अमल क्या था कि ये कौन है कि हवा और पानी भी इसका हुक्म मानते, मज़ाहिर कुदरत भी उसका हुक्म मानते।
हम्म। पानी भी इसका हुक्म मांगते।
अच्छा, फिर आप ये देखें कि जो अंधे को आंखें दी, उसने मोजज़ात की तारीफ़ नहीं की कि वाह जी कमाल कर दिए।
हम्म हम्म।
उससे जब पूछा गया, डिटेल पूछी गई, तो उसने कहा मैं एक ही बात जानता हूँ कि मैं पहले अंधा था और अब देखता हूँ।
हम्म। अब मैं देखता हम्म।
तो ये आप देखें कि फोकस ये है कि मसीह लोगों का अंधापन दूर कर देते थे, जो कि बाद में मसीह के मानने वालों ने भी यही काम किया कि लोगों की बसीरत ठीक कर दी, अगर उनकी आंखों पर छिलके हैं तो वो गिरा दिए।
हम्म।
और आने वाली सदियों में भी मसीहत ने यही काम किया। ठीक है,
ठीक। अच्छा, आगे वो कहते हैं जनाब मसीह अगर फ़कत इंसान होते तो हमें उनके मोजिज़ात को तस्लीम करने में ज़रा भी तामुल ना होता, मगर मसीहियों के अकीदे के मुताबिक वो कामिल इंसान और कामिल खुदा भी हैं, तो खुदा के अहाता कुदरत से तो कुछ भी मावरा नहीं।
ठीक है, जिस तरीके से उन्होंने सवाल बनाया इस तरह तो सवाल बड़ा माकूल होता है, लेकिन अगर आप ओरिजिनल कंटेक्स्ट के अंदर देखें, 2000 साल पीछे चले जाएं और यहूदियों की उस सारी सिचुएशन को आप अपनी बसीरत के सामने लाएं तो फिर आपको पता चलेगा कि हो क्या रहा था।
हम्म। हम्म।
जब तक आपको उस कंटेक्स्ट का नहीं पता कि हो क्या रहा था, आप आपको समझ नहीं आती।
सही।
हम जब सेमिनरी कर रहे थे चार साल की मास्टर ऑफ डिविनिटी, तो उसमें एक सब्जेक्ट है कि न्यू टेस्टामेंट बैकग्राउंड, वो पढ़ाया जाता था।
हम्म।
तो आप मुझे बताएं कि उस पर टाइम भी लगा, किताबें भी पढ़ी, टीचर्स भी आते थे, कोई ज़रूरत थी ना ताकि हम वो गास्पल के अंजीली बयानात को समझ सकें।
हम्म। समझ सकें, सही।
तो जब तक आपको उनके पस मंज़र का नहीं पता, आप कैसे समझ सकते हैं? उस कल्चर का नहीं पता जो 2000 साल पहले राइज था, आप कैसे चीज़ों को समझ सकते हैं?
हम्म।
तो यहूदियों के बारे में मैं आपको बताऊं कि ये बात तो दुरुस्त है जो उन्होंने कही कि मसीह कामल इंसान और कामल खुदा था।
खुदा थे, बेशक।
ठीक है, अब वो कह रहे हैं कि अगर वो कामल खुदा था तो खुदा के तो अहाता कुदरत में ये सारी चीज़ें, तो मुआजिज़े वाली क्या बात थी?
हम्म। हम्म।
नहीं, इसको ह्यूमन पर्सपेक्टिव से और ख़ासकर ज्यूइश पर्सपेक्टिव में समझना पड़ेगा। देखें, खुदा की सूरत को जानना, समझना, देखना, ये एक मुश्किल तजर्बा था। बनी इसराइल ने कोहे होरेब पर यह तजर्बा करने की कोशिश की, रिक्वेस्ट की, और जब खुदा उनको नज़र आया तो बनी पहाड़ कांप रहा था, धुआं उठ रहा था।
जी।
तो बनी इसराइल ने कहा कि भाई रोक दो, ऐसा ना हो कि अब मर जाए। और मूसा से कहा कि आइंदा को आप ही हमसे बात कर लिया करें, खुदा बराह रास्त ना बात करे, ये हमारी बर्दाश्त से बाहर है।
हम्म। बात ना करें, बिल्कुल।
और ये मैं कहता हूँ कि जो बनी इसराइल का सवाल था, ये सदियों का सवाल था।
हम्म।
इकबाल कहता है कि कभी यह हकीकत मुंतज़र नज़र लिबास मजाज में कि हज़ारों सजदे तड़प रहे हैं मेरी जबीन न्याज में।
हज़ारों सजदे तड़प रहे न्याज पे, बेशक।
अरब के अंदर हज़रत मोहम्मद के मुखातबीन ने भी ये कहा कि हम अल्लाह ताला को देखना चाहते हैं।
अच्छा, सही।
मसीह यसू को भी शागिर्दों ने कहा कि भाई हम खुदा को देखना चाहते हैं, आप रोज़ाना ही कहते हैं कि वो मेरा बाप है तो हमें दिखा।
हम्म। हम्म।
तो ये सदियों का जो सवाल था उन्होंने लम्हों में मूसा के सामने रखा और खुदा ने कहा ठीक है कर लेते हैं।
हम्म।
तो खुदा को जांचना, उसको देखना, ये एक मुश्किल तजर्बा था। फिर इस्तिस्ना अठारहवें बाब में खुदा ने कहा कि जो कोहे हुरब पे आपने दरख्वास्त की थी वो सुन ली गई, उसके मुताबिक अब एक काम करता हूँ मैं कि आऊँगा मैं ही।
हम्म।
अब ये मैं उसको रिफ्रेज़ कर रहा हूँ या उसकी तशरीह तफसीर कर रहा हूँ। आऊँगा मैं ही, लेकिन मैं अपनी असली शक्ल में नहीं आऊँगा।
सही।
ऐसा ना हो कि आप मारे जाओ, वो आप तजर्बा बर्दाश्त भी नहीं कर सकते। इंसानी सूरत में मीडिएटर बन के आऊँगा, तेरे भाइयों में से तेरी मानद एक नबी बरपा करूँगा। लेकिन यसाया 35 चैप्टर में कहता है कि मैं खुद आऊँगा, जज़ा और सज़ा लिए खुद आ जाऊँगा ज़मीन पर, और जब मैं आ जाऊँगा उस वक्त लंगड़े हिरन की मानद चौकड़ियाँ भरेंगे, अंधों की आंखें वाह की जाएंगी, मुर्दे ज़िंदा किए जाएंगे, वगैरह वगैरह ये काम। तो वाकई खुदा जब इंसानी शक्ल में तजस्सम लेकर ज़मीन पे आ गया तो अब वो इंसान बन के आ गया, और इंसान इतनी कामलियत के साथ बना कि लोगों को ये डिफ़िकल्टी थी कि इसको पहचान सके।
हम्म।
वो इसको इंसान की हद तक ही जानते थे, इससे आगे नहीं देख सकते थे। इसलिए जब मसीह यसू ने कहा कि पेशतर इससे कि इब्राहिम था मैं हूँ, उन्होंने पत्थर उठा लिए, ये तो कुफ्र बकता है, ठीक है ना।
मैं हूँ। हम्म।
उनकी अंडरस्टैंडिंग या उनकी एबिलिटी क्या थी कि ये यूसुफ का बेटा, ठीक है ना, इस हमारे सामने बड़ा हुआ, कल का बच्चा ये किसी मदरसे में नहीं गया।
हाँ, हमारे सामने ही बड़ा हुआ है, कल का बच्चा है। <laughs> हाँ, हाँ, आज हमें सिखा रहा है।
अच्छा जी जी जी। तो उसकी पहचान भी यूसुफ के बेटे के तौर पर ही वो कर रहे थे, या उसको जैसे उन्होंने देखा होगा कहीं कि भाई ये वही है। तो इसलिए मसीह को ये भी ज़रूरी था कि अपनी पहचान करवाए और इंसानी शक्ल में कराए, जिसमें उसने अपने आप को मुक़य्यद किया या मुजस्सम किया, उसी सूरत में दिखा रहा था।
हम्म।
लिहाजा जब उसने अपनी मुकम्मल शनाख्त के लिए दावे किए तो इन दावों की शनाख्त या दावों की तकमील भी करके दिखाई।
हम्म।
तो लिहाजा इस कंटेक्स्ट के अंदर उसने अपना काम भी पूरा किया और मैं समझता हूँ कि ये भी बताया कि मैं खुदा हूँ, लेकिन इंसानी शक्ल में रह कर ही बताया।
सही।
तो उस सूरत में मोजज़ात और बहुत सारे करिश्मे, बहुत सारे काम, बहुत सारी बातें लाज़म थी जो वो करता।
अजायबात। हम्म।
तो ज़फ़र साहब जो कह रहे हैं कि अगर वो खुदा था तो भाई ये कैसे, पूरे कंटेक्स्ट को समझने की कोशिश करें।
हम्म।
मोजज़ात का एक अपना काम था जो मसीह ने किया और फिर अपनी खुदा के तौर पर भी शनाख्त करवाई। जी
अच्छा, आगे वो कहते हैं इसी बात को जारी रखते हुए, अगर खुदा इतनी बड़ी कायनात तख्लीक कर सकता है तो इंजीली वाक़यात तो उसके आगे बहुत मामूली बात है, तो फिर ये जो इन्हें मुआजिज़ा कैसे कोई तस्लीम कर सकता है?
जी जी
इन्हें मुआजिज़ात के बजाय इलाही कुदरत का इजहार मनवाना चाहे तो ये बात माकूल है, और माने बगैर चारा भी नहीं, लेकिन मुआजिज़ात नहीं कहला सकते।
मैं अगेन वही बात करूँगा कि कॉन्टेक्स्ट को समझने की कोशिश करें। यहूदियों की सदियों की मुश्किलात थी, दे वर ओप्रेस्ड पीपल, और खुदा और इंसान में एक दीवार, और वो इतनी बड़ी दीवार थी कि आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि इंसान ने अपने आप को मायूस ही समझ लिया था कि अब खुदा मेरी दस्तरस से बाहर है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो तो यही समझते थे। बहरहाल ये खुदा की मोहब्बत, उसकी कुदरत और उसका इलाही मंसूबा है कि उसने अपने आप को आश्कारा किया इंसानी शक्ल में, और इलाही मंसूबे के तहत जो इंसान के साथ मोहब्बत रवा रखी उस मोहब्बत को ज़ाहिर भी कर दी। ठीक है, और वो मोहब्बत इस तरीके से खुदा ने ज़ाहिर की कि वो इंसानी शक्ल में आ गया।
इख्तियार कर ली उसने।
इससे भी बड़ी बात यह है कि ना सिर्फ इंसानी शक्ल में आया, उन्हीं के हाथों ज़िल्लत को भी बर्दाश्त किया इंसानी शक्ल।
हम्म। हम्म।
तो फिर वो निजात का काम उसने मुकम्मल किया। तो फ्रॉम the human perspective आप इन चीज़ों को देखें, ये जो कह रहे हैं कि मोजज़ात की बजाय इसको कहें कि ये खुदा की कुदरत, इलाही कुदरत थी, ये बिल्कुल ठीक है।
कुदरत। हम्म।
एंड रिज़ल्ट यही है कि मसीह को मसीहियत के अंदर जब खुदा माना कि ये हमारा खुदावंद है, तू माना कहा है मेरे खुदावंद है मेरे खुदा, ये जब उसका मिशन कंप्लीट हो गया, मौत के बाद मुर्दों में से जी उठा, तो फिर ही लोगों ने उसको खुदावंद और खुदा कहना शुरू किया।
हम्म। बेशक।
तो वो जो बात ज़फ़र साहब समझ रहे हैं कि अगर ऐसे कह देते कि भाई ये खुदाई कुदरत है, तो बिल्कुल ये मंसूबा खुदाई कुदरत के साथ ही तय पाया।
हम्म।
हमारा तो फोकस इतना मोजज़ात पे नहीं है, उनका एक पर्पस ज़रूर होगा, लेकिन ये कहना कि मोजज़ात बराए मोजज़ात थे, ऐसा नहीं है।
हम्म। हम्म।
हमारा मकसद भी एंड रिज़ल्ट यही था कि ये खुदा की कुदरत को तस्लीम करे कि उसने अपने गुनाह का आपके गुनाहों का इलाज कर दिया और उसने कर दिया और हमें निजात दे।
हम्म।
तो मसीह यसू ने जो यूहन्ना के वफ़द को जवाब दिया था वो भी खुदाई शनाख्त का ही जवाब दिया था कि शनाख्त कर लो कि मैं कौन आ गया हूँ, कि जाओ उसको जाके बता दो कि लंगड़े चलते हैं, मुर्दे ज़िंदा किए जाते हैं, बहरे सुनते हैं, अंधे देखते हैं।
हम्म। अंधे देखते हैं। हम्म।
तो ये खुदाई शनाख्त का ही मसला था। इसलिए आप देखें कि मसीहत को मानने के बाद सबसे इम्पॉर्टेंट बात यही है कि आप उसको खुदावंद तस्लीम करें। तो ज़फ़र साहब, मैं समझता हूँ कि शायद आहिस्ता आहिस्ता लाइन पे आ रहे हैं।
सही। <laughs> बल्कि आज भी ये हम बात बड़ी ही उससे इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि कोई शख्स बीमार हो और डॉक्टर्स कह दें कि अब तो जो है ना हम जवाब दे चुके हैं, आप दुआ ही करें, तो अगर वो शख्स बच जाता है, ठीक हो जाता है, तो हम यही कहते हैं कि ऊपर वाले का बड़ा मुआजिज़ा हो गया है।
जी। हाँ। जी।
हम ये नहीं कहते ठीक है हो गया है, ऊपर वाले की कुदरत ही हो गया, ये ठीक हो गया। तो ये भी बात समझने की ज़रूरत है कि हम इंसान होते हुए उन चीज़ों को कैसे लेते हैं। बहरहाल आपने बिल्कुल सही फरमाया कि ज़फ़र इकबाल साहब लगता है बिल्कुल राह रास्त पे आने की कोशिश कर रहे हैं।
जी।
आगे वो कहते हैं मेरा एक छोटा सा सवाल और है कि जब खुदा मुजस्सम हुआ तो क्या अपनी कुदरत से महरूम हो गया था? ये कहाँ लिखा है?
देखें, अपनी कुदरत से महरूम नहीं हुआ, उसने दानिस्ता अपने आप को खाली किया, दानिस्ता अपने आप को इंसान बनाया था। लेकिन फिलिप्पियों में लिखा कि अगर अगरचे वो खुदा की सूरत पर था, लेकिन उसने उस खुदाई कुदरत को अपने कब्ज़ा में रखने की चीज़ ना समझा, बल्कि वो इंसानों के मुशाबे हो गया, इंसान बन गया, ये लिखा।
हम्म। हम्म।
तो मसीह यीशु ने अपने आप को दानिस्ता खाली किया, और दानिस्ता खाली करने के बाद भी ये नहीं है कि वो अपनी वो कुदरत या मोज़ात या इख्तियार उसकी दस्तरस में नहीं था, सब कुछ उसकी दस्तरस में था, लेकिन अपनी मर्ज़ी से वो उसने अपने आप को इंसान बनाया हुआ था। आपको याद होगा कि जब मसीह की गिरफ़्तारी के लिए आए हैं तो पतरस ने जब तलवार निकाली है तो मसीह ने कहा कि अपनी तलवार म्यान में कर, तू जानता नहीं है शायद मैं अपनी मर्ज़ी से ऐसे, हाँ मंसूबा ये है कि मुझे ये करना, अदरवाइज़ मैं अभी कहूँ तो बारह तुमन फरिश्ते आज़ल कर सकता हूँ।
हम्म। हम्म।
तो आपका क्या ख्याल है कि वो नहीं कर सकता था? वो कर सकता था, लेकिन किया नहीं है। इसी तरीके से आ, जब मसीह यसू सलीब पे थे तो इन फ़कीहों और फरीसियों ने कहा कि अगर तू खुदा का बेटा है तो सलीब से नीचे उतरा, हम ईमान ले आएंगे।
हम्म।
आपका क्या ख्याल है कि वो नहीं उतर सकते थे? वो उतर सकते थे, लेकिन वो नहीं उतरे, क्योंकि उन्होंने दानिस्ता अपने आप को आ, इस मंसूबे के लिए पेश कर दिया था, क्योंकि और वो इसी की तकमील उनकी फ़तह थी।
बेशक उतर सकते थे, बेशक। पेश किया, बेशक।
आप ये देखें कि इन तमाम मुश्किलात से गुज़रते हुए जब सलीबी काम मुकम्मल हुआ तो उन्होंने कहा तमाम हुआ, यानी मेरा मिशन कंप्लीट हो गया। वो एक शायर है, कहता है कि यूँ तो हम आगाह थे सयाद की तदबीर से, हम असीर दामे गुल अपनी खुशी से हो गए।
हम्म। हो गए।
तो वो अपनी खुशी से हुए थे। पिलातूस को भी उन्होंने जवाब दिया। पिलातूस ने जब उनको कहा कि भाई आपको पता नहीं है कि मैं तुझे छोड़ भी सकता हूँ, सलीब भी दे सकता हूँ, इसलिए जवाब दे।
हम्म।
उसने कहा कि भाई अगर ये तुझे ऊपर से हुक्म ना होता, इख्तियार ना होता तो तेरी क्या ज़रूरत है, ये, ये मंसूबा ही है, अदरवाइज़ तू ये नहीं कर सकता था। ये बात मसीह यसू ने एक और जगह पे भी कही, जब यहूदा इस्करियोती ने मसीह यसू को पकड़वाने की कोशिश की तो मसीह यसू ने इसका इजहार किया कि इब्ने आदम तो जैसा उसके हक़ में लिखा है जाता ही है, लेकिन अफसोस उस पर जिस आदमी के सबब से हुआ।
हम्म।
तो ये मंसूबा ये था और दानिस्ता मसीह यसू ने ऐसा किया।
आगे वो कहते हैं, अच्छा मुझे नहीं लगता कि ये सवाल मोअज़ात से रेलिवेंट है, लेकिन I don't know उन्होंने ये आप ऐसा क्यों पूछा है। बहरहाल वो कहते हैं जनाब मसीह की मसलूबियत उजागर करने के लिए बताया गया है उन्हें सलीब से कबल रोमी सिपाहियों ने कपड़े उतार कर बरहना करके कपड़े कुरंदाजी के ज़रिए आपस में बांट लिए थे।
अब ये जो सवाल है वो आप दुरुस्त कह रहे हैं कि ये बराह रास्त मोअज़ात से रेलिवेंट नहीं है, लेकिन आपको पता है कि उन्होंने पोस्टें बनानी होती है, अपने सवालात भी पूरे करने होते हैं।
हम्म। मोअज़ात से रेलिवेंट नहीं,
तो ये जो सवाल है ना, मेरे ज़हन में जो बात आ रही है सिर्फ ये है कि एक किस्म की एक किस्म का मजाक है ये सवाल कि ये देखो जी उन्होंने तो उसके कपड़े उतार दिए, उसको नंगा कर दिया, तो उसकी बड़ी तजलील हुई।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये बावर कराना चाह रहे हैं ये सवाल पूछ कर। तो मैं एक बात बताऊं कि अगर आप यशायाह तिरपन पढ़ लें तो आपको पता चलेगा कि ये बात भी पहले से तयशुदा थी, पेशगोई थी कि वो उसको जहाँ तक हो सकेगा उसकी तजलील करेंगे। सबसे पहले कि उन्होंने जो मौत का तरीका मुंतखब किया, ये दुनिया का सबसे ख़तरनाक और अज़ियतनाक तरीक़ाकार था जो मौत के लिए चुना गया। और इसीलिए यहूदी उसको रिलेट करते थे कि जो दरख्त पर टांगा जाता है वो तो लानती होता है।
हम्म। हम्म।
तो ये उन्होंने भी ये चुन के तरीका इख्तियार किया, या क्या कह सकता हूँ, यशायाह तिरपन में इसकी पूरी डिटेल है कि ना उसकी कोई शक्ल व सूरत कि हम उस पर निगाह करें या हम उसके मुश्ताक हों, और उसके मार खाने से हमने शिफा पाई, उस पर सियासत की गई।
डिटेल मौजूद है बेशक।
तो ये सब कुछ आप देखें कि ये उसका हिस्सा। यहूदी और रूमी भी यही करते थे, जो कुछ उनसे बन पड़ा वो मसीह की तजलील करने के लिए उन्होंने कोई कसर नहीं उठा रखी। ये जो कोड़े लगाए हैं इनका भी यही मकसद था।
और ये जो जुलूस की सूरत में लेके गए हैं सलीब कंधे पे रख के भारी वज़नी और फिर सलीब के ऊपर तख्ती लगाई।
हम्म। हम्म।
उस तख्ती पर कोई भी मुजरिम था उसका जुर्म लिख देते थे और इस पे लिखा था यहूदियों का बादशाह, यानी बागी।
हम्म। हम्म।
उनके पर्सपेक्टिव से आप देखें, रोमियों के पर्सपेक्टिव से, और यहूदी साजिश थी।
हम्म।
और जो जुलूस की सूरत में लेके जा रहा था ये भी जलील करने की कोशिश थी, यही किया उन्होंने। और ये जो लिबास वाली बात कर रहे हैं कि लिबास उतारा और कपड़े आपस में बांट लिए, ये ठीक है, उसके लिबास को उतारा, आ, उसका कुरा अंदाजी की और फिर एक और काम किया, उसको बादशाहों वाला लिबास मजाक के तौर पर उस पहनाया,
हम्म, पहना है और ताज भी रखा कांटों का सर पे।
ताज भी रखा, ताज कांटों का रखा, ये सब उसको अपनी तरफ से जितना के जलील कर सकते थे उन्होंने किए।
हम्म। हम्म। और हाथ में जो है वो पकड़ाया भी सरकंडा भी कि ये भी पकड़ो हाथ में, कि पूरा ही बादशाह।
हाँ, तो तो आप ये देख लें, अंदाज़ा कर लें कि ये सब कुछ कर रहे थे। तो यशायाह तिरपन इसकी बड़ी तफसील है और मैं समझता हूँ कि कभी-कभी ऐसा लगता है कि जब ये सब कुछ सलीबी वाक़या कर रहे थे, आ, कोई डायरेक्टर उधर था तो उसने यशायाह तिरपन खोल के सामने रखी हुई थी, उसको देख देख के कि अब ये कर दो तो अब ये कर दो तो ये कर दो, बिल्कुल ऐसे लग रहा।
हम्म हम्म हम्म।
तो अब आ जाए ज़फ़र साहब के सवाल पर कि उनका सवाल करने का क्या मकसद है। उनका सवाल तो सिर्फ मजाक ही था, लेकिन वो भी बाइबल के कॉन्टेक्स्ट के अंदर चूँकि बिल्कुल ऐसे ही हो रहा था, तो मुझे ऐसा लगता है कि ज़फ़र साहब भी उस टीम का हिस्सा ही, उन्होंने वही किया जो वो कर रहे।
ठीक, आगे वो कहते हैं इसके बाद हम देखते हैं कि अज़रुए अनाजील जनाब मसीह को कफन में लपेट कर दफन कर दिया गया, लेकिन जब वो कब्र से बाहर आए तो कफन का कपड़ा वहीं पड़ा रह गया।
जी। आ, ये जो कफन की बात है, उर्दू तर्जमे में भी कफन ही लिख दिया, ठीक है। वो एक चादर भी उन्होंने अरमतिया के यूसुफ ने वाइट चादर भी दी थी, लेकिन असल में तरीका तदफीन आप ये देखें कि उन्होंने क्या किया था। वो पट्टियाँ थी लिनन की, आ, दो इंच या तीन इंच चौड़ी पट्टियाँ थी, जिनको पचास किलो मसाला मिक्स करके वेट करके, तो वो पट्टियों को भी उसमें भिगो के मसाला जिस्म पर लगा के तो वो कस के बांध देते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
मसीह के साथ उन्होंने ये किया। आपको सबसे पहले उनका तरीका तदफीन मालूम होना चाहिए। ये तरीका तदफीन यहूदी मिस्र में करते थे, फ़िरौन की जो ममी बनाते थे वो यही लोग थे।
और आप ये देखें कि पैदाइश उसका पचासवां बाप अगर आप पढ़ें तो दो लोगों की ममीज़ इन्होंने बनाई है। वहाँ ममी का लफ्ज़ तो नहीं है, लेकिन जो लफ्ज़ वहाँ पर हुआ कि उनकी लाशों को उन्होंने महफूज किया। आ, उसको क्या उसके लिए लफ्ज़ है जो उसको करते हैं, मसाला लगा के करते हैं, खनूत।
हम्म।
ठीक है, आ, उर्दू में या अरबी में उसको हनूत कहते हैं, इब्रानी में खनूत, वही लफ्ज़ वहाँ पर है, उन्होंने मसाले लगा के।
हम्म।
तो यहूदियों का तरीका तदफीन, लाश को महफूज करने का तरीका वही था, अलबत्ता थियोलॉजिकल रीज़न वो नहीं थी जो फ़िरौन की थी। तो ये तरीका इन्होंने जारी रखा, मसीह को भी उन्होंने उसी तरीके से कर दिया। तो ठीक है, हो सकता है कि मसीह जब आए हों तो आ, उसको या दफन किया हो तो ऐसे ही किया हो, बल्कि लिखा हुआ है ऐसे ही दफन किया। तो कह रहे हैं कि कफन का कपड़ा तो वहीं पड़ा रह गया था, तो वो कब्र से जब बाहर आए तो कहना वो शायद ये चाह रहे हैं कि वो नंगे बाहर आ गए। मेरी समझ में नहीं आता इस किस्म की रिसर्च का आपको फ़ायदा क्या। वो तो उन्होंने कस के बांधा हुआ था, ऐन मुमकिन है कि वो देखे जो गवाह है वो बताते हैं कि फरिश्तगान भी उधर थे, उनको फरिश्ते भी नज़र आए।
हम्म।
तो बाहर जब आए हैं, ज़रूरी नहीं है कि वो नंगे ही बाहर आ गए हों। ये पट्टियाँ वट्टियाँ तो उधर ही रह गई थी, ये ठीक है, लेकिन कोई ना कोई तो फरिश्तों ने बंदोबस्त किया ही होगा। वो भी कल्चर को समझते थे। जब फर्स्ट टाइम मसीह यसू आए हैं तो जिस इलाके में उस ख़ित्ते के कल्चर को उन्होंने मुकम्मल तौर पर मलहूज़ ख़ातर रखा, वही लैंग्वेज, बल्कि जो बंदा लैंग्वेज जो बोलता था वही लैंग्वेज बोलते थे, वही लिबास पहना हुआ था।
हम्म।
तो यहाँ क्यों नहीं ख्याल जी उठने के बाद किया होगा।
हम्म।
तो अनाजील ने इन तफसीलात को नहीं लिखा।
हम्म।
अनाजील ने उन चीज़ों को लिखा जो हमारी निजात के लिए ज़रूरी थी और जो इलाही मंसूबा पैदाइश की किताब से मुकाशफ़ा तक चल रहा था उसकी तकमील में जो ज़रूरी था वो लिखा। इन तफसीलात को नहीं लिखा। अनाजील ने भी ऑर्थोडॉक्सी जो थी वो लिखी, और जिन चीज़ों का हमारे ईमान से ताल्लुक़ नहीं उनकी डिटेल लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब चूँकि इस्लाम में मैं आता हूँ इस तरफ मज़ीद के ऑर्थोडॉक्सी क्या है। अब इस्लाम में चूँकि अगर आपने बाथरूम में भी जाना तो आपको बताया जाएगा कि आपने दायां पाँव पहले रखना है।
अच्छा, सही।
हाँ बिल्कुल, इस किस्म की सारी डिटेल है।
हम्म।
बाइबल का ये मौक़िफ़ नहीं है। यहाँ जो ईमान के लिए ज़रूरी है पौलुस रसूल ने इसलिए जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो बताई है वो अकीदे की सूरत में अखज़ करके उस मैसेज से बताई। पहला कुरिन्थियों पंद्रहवां बाब उसकी तीसरी चौथी आयत कि जो बात मुझे पहले पहुंची मैंने सबसे पहले तुम तक पहुंचा दी कि मसीह किताब मुक़द्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों की खातिर मर गया, दफन हुआ और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। That was important.
और भी इंजील के मुसन्निफ़ीन लिखते हैं कि बहुत कुछ किया मसीह यसू ने, वो अगर सारा लिखा जाता तो बहुत सारी किताबें बन जाती, लेकिन लिखा क्या है जो ईमान के लिए ज़रूरी।
हम्म। ज़रूरी।
तो चूँकि शायद ज़फ़र साहब ईमान की तरफ देखना नहीं चाहते, इसलिए वो ऐसी चीज़ें ढूंढते हैं कि हमें ये बताओ पहना क्या था, उस कपड़े का कलर क्या था, ठीक है, वो सूती था, वो क्या था, ये डिटेल हमें बताओ, वो नंगा था, उसके बाल का बालों का साइज़ क्या था, वगैरह।
हम्म।
ये बाइबल का ये मौक़िफ़ नहीं।
बहुत शुक्रिया प्रोफेसर जनाब शफ़ीक कंवल साहब। आज भी हमने देखा कि किस तरह बड़े ही मुफस्सल और मुदल्लल अंदाज़ में हमने बात की जनाब मसीह के मुआजिज़ात पर। एक छोटी सी बात, एक छोटा सा वाक़या शेयर करूँगी। एक गांव में जो है नई नई टॉर्च एक पीर साहब के हाथ लग गई। गांव के लोगों को मालूम नहीं था कि ये क्या चीज़ होती है। अब पीर साहब ने अपने मुरीद बढ़ाने के लिए ये एक करतब ईजाद किया कि जब भी कोई मुरीद उससे मिलने आता था वो उससे कहता था कि आए आप मेरे जो शर्ट है आपने उसके अंदर झांकना है। जैसे ही वो झांकता तो जो है पीर साहब नीचे से टॉर्च का बटन ऑन कर देते तो वो नूर आ जाता। तो वो जो मुरीद था वो उस नूर की, कई मुरीद उस नूर की ताब ही ना ला पाते और बड़ी शोहरत फैल गई कि बड़े नूरानी बाबा जी हैं। मेरा ख्याल है ज़फ़र इकबाल साहब बाइबल मुक़द्दस के जो मुआजिज़ात हैं उनको किसी ऐसे ही पीर साहब की टॉर्च समझते हैं, लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं है। आप इस पे देख सकते हैं, रिसर्च हो चुकी है, अब तो सब कुछ एक खुली किताब की मानिंद है। लेकिन मसला सिर्फ ये है कि सच्चाई की रसाई सिर्फ उसे तक है जो वाकई सच्चाई को खोजता है। हमारी आप सबके लिए और ज़फ़र इकबाल साहब के लिए भी यही दुआ है कि आप सच को जानिए, सच को खोजिए और जब सच मिल जाए तो उसे कबूल कीजिए। इंजीली वाक़यात, इंजीली मुआजिज़ात, ये कभी भी ये देवमालाई कहानियाँ नहीं, बल्कि जैसा कि प्रोफेसर जनाब शफ़ीक कंवल साहब ने बहुत से दलाइल से ये साबित किया, ये तारीख़ी अहम वाक़यात हैं जो मसीह कर मसीह तक और खुदा की बादशाही तक हमारी रहनुमाई करते हैं। और इंजील नवीसों का इनको लिखने का हरगिज़ हरगिज़ ये मकसद नहीं कि सिर्फ मुआजिज़ात हमारा फोकस है, बल्कि हमारा फोकस कल, आज और हमेशा सिर्फ़ और सिर्फ एक ही साथ है और वो है जनाब मसीह के साथ। इसी के साथ मुझे, मेरी टीम को, प्रोफेसर जनाब शफ़ीक कंवल साहब को आज के प्रोग्राम से दीजिए इजाज़त। मिलते हैं हतमी सच्चाई के किसी और प्रोग्राम में, किसी और हतमी सच्चाई की खोज में। बहुत शुक्रिया।